यूपी के संभल नगर पालिका प्रशासन में करोड़ों के घोटाला सामने जो आया है और आय और अवस्थापना निधि में साढ़े चार करोड़ रुपए से ज्यादा के घोटाला सामने आने के बाद बवाल मचा हुआ है। शिकायतकर्ता सभासद के पति की माने तो पालिका प्रशासन से 11 करोड़ रुपए का घोटाला है। तो शिकायतों पर जांच शुरू हुई जरूर है, लेकिन मुख्य आरोपी लिपिक अब भी अपने पद पर बरकरार है। इस बार घोटालों का सेंटर sambhal जिले की संभल नगर पालिका बनी है, जहां मार्च 2019 की पालिका की आय दो करोड़ चौवन लाख कई महीनों गुम रही। तो income का खुलासा तब सामने आया जब नए लेखा अधिकारी ने उक्त आय को पकड़ा तो मामले को त्रुटि मानकर फाइनल दफन करने की कोशिश हुई। सवाल यह है कि उस राशि ऑडिट के बाद भी income में शो नहीं हुई, अब किस तरीके से उसे आय में शामिल किया जाएगा और इतनी बड़ी राशि सात महीने तक कहां रही, ये बड़ा सवाल हो जाता है। तो दूसरा मामला दो करोड़ से ज्यादा की अवस्थापना निधि का है, जिसका इस्तेमाल पालिका निर्माण कार्य में कर सकती है, मगर अवस्थापना निधि को भी अन्य जगह खर्च कर दिया गया है। घोटालों को पालिका के लिपिक समेत कई जिम्मेदार बताए गए हैं, लेकिन अब पूरे प्रकरण पर पर्दा डालने के खिलाफ वार्ड दस के सदस्य वसीम जहां ने दो नवंबर को पालिका की बैठक का बहिष्कार किया था। सदस्य वसीम जहां के मुताबिक एक लिपिक और चेयरमैन समेत कई लोग घोटाले के जिम्मेदार हैं। सभासद का ये भी दावा कुल 11 करोड़ के घोटाले का है। तो आरोपों की जांच के लिए दी गई शिकायतों को दबाने के लिए उन्हें अभिलेखों में दर्ज नहीं किया जा रहा है। पूरे मामले की न्यायिक जांच करवाई और मुख्य आरोपी लिपिक को जांच तक नगर पालिका से दूर रखने की मांग के लिए सभासद ने संपूर्ण समाधान दिवस में शिकायत की है। समुचित कार्रवाई न होने पर सभासद ने अग्रिम कार्रवाई की चेतावनी दी। इधर एसडीएम दीपेंद्र यादव ने पंद्रह दिन के अंदर जांच पूरी कर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की बात कही है।